हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखने वाले हैं mercedes Benz की electric car, that is the Mercedes Benz EQC। Luxury गाड़ियों में सबसे पहली electric car यही लॉन्च हुई थी इंडिया में 2020 के अंदर। रिमोट इसका बाकी mercedes कार्स के जैसे ही आता है, लेकिन अगर हम फ्रंट से इस car को देखें तो इसके अंदर ब्लैक पैनल रेडिएटर ग्रिल मिलेगी, एलईडी लुमिनेसेंट बैंड मिलेगा हमें फ्रंट में और रियर में। मतलब ये जो ग्रिल के ऊपर एलईडी का बैंड है ये सिर्फ electric car के अंदर ही mercedes में स्टैंडर्ड आता है। ये बिग ग्रिल के साथ में जितना भी अपना लोवरेज हैं ये सारे हमें क्रोम के अंदर मिलेंगे। मल्टीबीम एलईडी हेडलैम्प्स हैंगे इसके अंदर, जो कि हाई बीम असिस्ट के साथ आती हैं, जो एंटी डेजल भी करती हैं। इसके साथ में अगर हम साइड में आते हैं तो 20 इंचेस के 10 स्पोक हमें इसके अंदर अलॉय व्हील्स भी मिलते हैं। इसका व्हील भी जी एल सी के जितना है 2873 एम एम का, मतलब कि एक प्रॉपर 5 सीटर car है। जो साइड का इसका विंडो फ्रेम है ये भी पूरा क्रोम के अंदर मिलता है हमें, और इसमें मिरर पैकेज भी हमें स्टैंडर्ड मिलेगा। पीछे से इस गाड़ी का डिज़ाइन थोड़ा सा कूपे दिया हुआ है, जिससे कि ये काफ़ी ज़्यादा एरोडायनामिक हो जाती है। रियर लाइट के अंदर भी आप जैसे देखोगे तो सेंटर बैंड जो है वो भी एलईडी का दिया हुआ है। तो ये electric गाड़ी mercedes की पहचान है कि आपको फ्रंट में और रियर में एलईडी का बैंड मिलेगा सेंटर के अंदर ही। ये EQC 400 4MATIC के नाम से आती है और हम इसको रियर बूट ओपन करके देखें तो आपको यहाँ एक एम्पल स्पेस मिल जाएगा, जिसके अंदर आप अपना काफ़ी लगेज भी रख सकते हैं। नीचे हमें अंडर द फ्लोर एक टायर फिट किट और एक स्पेयर व्हील भी एडिशनल मिल जाता है इसके अंदर। बूट के अंदर हमें 12 वोल्ट के सॉकेट्स भी मिल जाएंगे और इसके अंदर electric boot opening and closing के साथ में लेग स्वाइप फंक्शन भी मिलता है, जो कि कंफर्ट की पैकेज का पार्ट है। फोरमैटिक स्टैंड्स फॉर कि इसके अंदर फ्रंट और रियर दोनों एक्सल्स के अंदर ही electric मोटर लगी हुई है। So this car is a four wheel drive car. ये फोर बाय फोर car ही आती है स्टैंडर्ड इंडिया के अंदर। इसका गेट खोलते हैं तो आप जैसे कि अंदर का इसका इंटीरियर देख सकते हो, ये बाकी mercedes से डिफरेंट रहेगी इन टर्म्स ऑफ ट्रिम्स। और इसके जो एसी वेंट्स का डिज़ाइन है, जैसे कि आप देख सकते हो, सिल्वर एलिमेंट्स के अंदर रोज़ गोल्ड दिया हुआ है, साइड में हमें ग्रे मैट्रिक्स फिनिश दिया हुआ है, ऊपर लेदर अपहोल्स्ट्री दी हुई है, सीट हीटिंग दी हुई है इसके अंदर, जो इसको आप 3 मोड्स के अंदर एडजस्ट कर सकते हो। इसके अलावा 3 सीट मेमोरी फंक्शन है, एक्सटेंडेड थाई सपोर्ट भी electric दिया हुआ है इसके अंदर। ये सब इसमें स्टैंडर्ड आता है। स्टीयरिंग व्हील बाकी mercedes की तरह ही है। पीछे अगर हम स्पेस देखें एक बारी तो आपको बोमस्टर सराउंड साउंड पूरी car में मिलता है और पीछे अलग एसी जोन मिल जाता है हमको, और रियर सीट में एंटरटेनमेंट लगाने के लिए भी ऑप्शन रहता है। पीछे के जो कर्टन्स हैं ये मैनुअल आते हैं, रोलर ब्लाइंड्स, इसको आप यहीं से ओपन एंड क्लोज भी कर लेंगे। इसके अंदर नीचे बॉटल होल्डर का ऑप्शन भी दिया हुआ है और सीट्स के पीछे मैगजीन होल्डर का भी ऑप्शन दिया हुआ है। अब आते हैं इसके फ्रंट डिज़ाइन के ऊपर, तो एसी वेंट्स जैसे कि मैंने आपको बताया रोज़ गोल्ड के अंदर है।
स्टीयरिंग व्हील हमें मल्टी फंक्शन मिलता है इसके अंदर विद टच कंट्रोल बटन, जिसके अंदर क्रूज कंट्रोल और स्पीड लिमिटर भी स्टैंडर्ड आता है। सामने वाइट स्क्रीन कॉकपिट है जिसके अंदर 10.25 इंच की दो स्क्रीन्स दी हुई हैं। इसको आप स्टीयरिंग पे से भी ऑपरेट कर सकते हो, वॉइस कमांड के थ्रू भी ऑपरेट कर सकते हो, क्योंकि इसके अंदर M B U X infotainment system standard आता है।
इस 10.25
इंच स्क्रीन के अंदर और यहाँ दो फ़ोन ब्लूटूथ से कनेक्ट हो सकते हैं। इसके अलावा इसके अंदर थ्री डी नेविगेशन भी आता है, इसके अंदर एनर्जाइजिंग पैकेजेस भी आते हैं और ये मर्सिडीज़ मी connectivity के साथ आता है, जिससे कि हम अपना फ़ोन गाड़ी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। गाड़ी लॉक अनलॉक भी कर सकते हैं, उसको ट्रैक भी कर सकते हैं और जब हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो यहाँ लिखा आता है व्हीकल रेडी टू ड्राइव। नीचे बैटरी के साथ में रेंज भी लिखी हुई है थ्री थर्टी सिक्स किलोमीटर्स। एक बार गाड़ी चार्ज करने के अंदर ये लगभग 414 किलोमीटर्स मैक्सिमम चल सकती है, जैसा कि मर्सिडीज़ का ब्रोशर भी मेंशन करता है। इसके साथ मर्सिडीज़ एक हमें वॉल बॉक्स चार्जर प्रोवाइड करती है, जिससे कि गाड़ी 8 से 10 घंटे के अंदर पूरी चार्ज हो जाती है। और अगर आप कमर्शियल चार्जर से गाड़ी को चार्ज करते हो तो वो डेढ़ घंटे में चार्ज कर देती है। गाड़ी की जो अंडर बॉडी है वो पूरी बैटरी से कवर्ड है और उसको मैक्सिमम पावर जो मर्सिडीज़ बताती है that is 80 kilowatts, जो इसका फुल कैपेसिटी है। यहाँ पे आप फ्रंट स्क्रीन के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें भी ऑपरेट कर सकते हो। इसके अंदर एक्टिव ब्रेक असिस्ट फंक्शन भी स्टैंडर्ड आता है। अगर आपकी गाड़ी के आगे कोई गाड़ी चल रही है और इमरजेंसी ब्रेकिंग का टाइम आता है तो गाड़ी ऑटोमेटिक ब्रेक भी लगा लेती है। 360 डिग्री कैमरा इसके अंदर स्टैंडर्ड मिलता है हमें with parking sensors also. Front और रियर दोनों एक्सल्स के ऊपर हमें electric मोटर मिलती है, जो कि इसे एक four wheel drive 4MATIC car बनाती है। और इसका जो गियर है वो एक सिंगल गियर आता है electric car होने की वजह से। हालांकि इस गाड़ी का zero to hundred only five point one seconds है और इसकी top speed one eighty kilometres per hour की कंपनी क्लेम करती है। जो गाड़ी के सेंटर स्क्रीन है इसके अंदर हमें बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, रेंज मिलती है, अडेप्टिव क्रूज़ कंट्रोल का भी फंक्शन मिल जाता है हमें इसके अंदर। और अगर हम mbux की बात करें तो ये भी पूरा फीचर लोडेड आता है, जिसके अंदर रेडियो, फ़ोन connectivity और इस electric car के अंदर एक स्पेशल ई क्यू फंक्शन भी हमें स्टैंडर्ड मिलता है, जिसके ऑप्शन के अंदर जाके आप नियर बाय चार्जिंग स्टेशंस को भी सर्च कर सकते हो। चार्जिंग के जो भी अपना टाइम कितना बचा है, कितना टाइम और लेगी गाड़ी अभी चार्ज होने के अंदर, ये सारी चीज़ें इसके अंदर हमें स्टैंडर्ड मिलती हैं। चार्जिंग स्टेशन आप जैसे ही सर्च करते हो तो नेविगेशन ओपन हो जाता है और वो जितने भी near by charging station available हैं वो भी आपको दिखा देते हैं। इसके अलावा अगर हम और इसके अंदर फंक्शंस देखें, इसकी व्हीकल सेटिंग्स में अगर हम चलें तो यहाँ ऑलमोस्ट सारे ऑपरेशंस ही हमें स्टैंडर्ड मिलते हैं, ऑटोमेटिक लॉकिंग वाले, इजी एंट्री एग्जिट वाले, एम्बियंट लाइटिंग वाले। इसके अंदर भी बाकी सारी मर्सिडीज़ कार्स की तरह 64 कलर्स की एम्बियंट लाइटिंग आती है, जो कि इसके पूरे डैशबोर्ड में, डोर्स में और फुटवेल के अंदर हमें देखने को मिलती हैं। इसकी जो रात के टाइम पे एम्बियंस है पूरा वो बहुत अमेजिंग लगता है। बाकी सारी मर्सिडीज़ का भी मतलब पूरा एक luxury फिनिश वाला हमें फील मिल जाता है इसके अंदर। फ्रंट की जो दोनों सीट्स हैं उसके अंदर हमें मसाजर ऑप्शन भी मिलता है। दो तरीके की मसाज आती है इसमें, वेव मसाज और पल्सेटिंग मसाज। हम यहाँ से दोनों ही सीट्स का इंडिविजुअली मसाज सिस्टम भी ऑपरेट कर सकते हैं। इसके अलावा इस सीट के कंफर्ट के अंदर हमें लंबर सपोर्ट भी electric मिलता है। हम इसको इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं, इसको हम रेज भी कर सकते हैं और हम इसको इन्फ्लेट और डिफ्लेट भी कर सकते हैं। इसके अलावा हमें साइड बोल्स्टर्स भी ऑपरेट करने का फंक्शन स्टैंडर्ड मिलता है। आप इससे जो साइड के जो बोल्स्टर्स हैं, जिससे कि आपकी कमर का जो एरिया है वो साइड से टाइट और लूज़ हो जाता है सीट का, जिससे आपको कंफर्ट मोड में या स्पोर्ट्स मोड में चलाने के लिए और ज़्यादा ईजी एक्सेसिबल रहता है।
अलग अलग तरह के एनर्जाइजिंग कंफर्ट पैकेजेस भी हैं, उसके हिसाब से ambient lighting, music system, AC, ये चीज़ें वर्क करती हैं अकॉर्डिंगली। ये एक बहुत स्मूथ ड्राइव के लिए बेसिकली दिया हुआ है, या फिर अगर आप कभी गाड़ी के अंदर ही बैठे हो और गाड़ी चार्ज हो रही है तो आप ये सिस्टम तब भी ऑपरेट कर सकते हो। अब चलते हैं इसके सेंटर कंसोल डिज़ाइन की तरफ। तो यहाँ एसी वेंट्स हॉरिजॉन्टल दिए हुए हैं सेंटर में, इसके नीचे एसी के कंट्रोल्स हैं। यहाँ ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के अंदर पूरा कंसोल दिया हुआ है। हम इस कवर को ओपन करते हैं तो यहाँ आपको कप होल्डर्स भी मिलते हैं, वायरलेस चार्जिंग भी मिलती है और इसके नीचे हमें टच पैड के साथ में ड्राइविंग मोड्स भी मिल जाते हैं। गाड़ी को चार्ज करने का भी यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है और यहाँ से आप जैसे मोड्स चेंज करते हो, इको, कंफर्ट, स्पोर्ट्स और इंडिविजुअल, ये चार मोड्स कार के अंदर आते हैं। इको के अंदर काफ़ी एफिशिएंट हो जाती है ड्राइव, ताकि रेंज हमें ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके। Two U S B slots armrest के अंदर हमें स्टैंडर्ड मिलते हैं। इसमें ऑलमोस्ट सारी चीज़ें ही ब्रश एल्यूमिनियम फिनिश बटन्स के साथ में है। ऊपर हमें एक सनग्लास होल्डर मिल जाता है और इसके अंदर electric सनग्लास छोटा वाला आता है। सिर्फ यही एक ऐसी मर्सिडीज़ है जिसके अंदर आज के टाइम पे हमें छोटा सनरूफ मिल रहा है, बाकी सारी ही मर्सिडीज़ के अंदर पैनारोमिक सिंगल ग्लास या डुअल ग्लास वाला सनरूफ आ रहा है आज के टाइम पे। पीछे की सीट्स देखें तो इसके अंदर सेंटर आर्मरेस्ट भी मिलता है, कप होल्डर्स हैं, तीनों हेडरेस्ट एडजस्टेबल हैं और सीट की साइड्स के अंदर हमें कप होल्डर और बर्मेस्टर के स्पीकर्स भी स्टैंडर्ड मिल जाते हैं। सेंटर में एसी वेंट्स भी दिए हुए हैं और एसी कंट्रोल का ऑप्शन भी दिया हुआ है। इसके नीचे हमें एक 12 वोल्ट का सॉकेट भी मिल जाता है और दो यूएसबी स्लॉट्स भी मिल जाते हैं। एक छोटा हम्प भी है बीच में, जो कि सेफ्टी के लिए और ड्राइव ट्रेन को यूज़ करने के लिए भी बनाया जाता है इन जर्मन कार्स के अंदर। यहाँ पे हम आर्मरेस्ट को ओपन करते हैं तो यहाँ पे एक छोटी पॉकेट हमें मिल जाती है थोड़ा सामान रखने के लिए और दो कप होल्डर्स इसके अंदर स्टैंडर्ड आते हैं। साइड में दरवाज़ों में बॉटल होल्डर हम यूज़ कर सकते हैं। मैनुअल कर्टन जैसा कि हमने आपको बताया वो भी इसके अंदर स्टैंडर्ड है। सेंटर का जो लुक है गाड़ी का वो काफ़ी ज़्यादा मतलब फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन के साथ दिया हुआ है। थोड़ा से रोज़ गोल्ड फिनिश के साथ हमें डिफरेंस फील होता है। ये एक ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे, आप स्क्रीन अगर अलग से लगवाना चाहो तो ये R S E S entertainment के लिए पहले से ही हमें ऑप्शन मिल जाता है। ई क्यू सी की बैजिंग स्टैंडर्ड है, अलॉय व्हील्स में ब्लू एलिमेंट्स दिए हुए हैं जो कि electric की पहचान है। अब आ जाते हैं इसके मेन पार्ट की तरफ। आते हैं इसके मोटर और बैटरी के ऊपर। तो इसके अंदर हमें दो थ्री फेज़ की मोटर्स मिलती हैं, सिंगल स्पीड ट्रांसमिशन है, फोरमैटिक व्हीकल है ये और 408 हॉर्स पावर की कार है, 760 एन एम टॉर्क है, 5.1 सेकंड 0 टू 100 है, 180 किलोमीटर्स पर आवर की इसकी टॉप स्पीड दी हुई है, 80 किलोवाट की इसकी बैटरी की कैपेसिटी है और 652 केजी की सिर्फ बैटरी वेट ही है इस कार के अंदर। मर्सिडीज़ इस टाइम इस गाड़ी के ऊपर 5 ईयर्स अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी दे रही है, 5 इयर्स का रोड साइड असिस्टेंस है, 5 इयर्स का अनलिमिटेड किलोमीटर सर्विस पैकेज है, 8 इयर्स का बैटरी कवरेज भी है पूरा इसके अंदर। तो ऑलमोस्ट सारी चीज़ें कवरेज हो ही जाती हैं इसके अंदर। 1.06 करोड़ रुपीज़ इसका एक्स शोरूम है और बाकी डिटेल्स के लिए मैं नीचे नंबर मेंशन कर देता हूँ। Thank you for watching.